हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कोल इंडिया ने जो DA DEARNESS ALLOWANCE है उसको इंक्रीज़ कर दिया है, जो कि डीपी ने पहले ही लेटर निकाल दिया था। डीपी ये लेटर सबको, जो डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइज है, ये सब पीएसयूज को भेजता है। फिर पीएसयूज अपने अपने इंडिपेंडेंट लेटर निकालती है कि हाँ डीपी से हमारे पास ये लेटर आया है जिसमें कि DA INCREASE हो गया है, और फिर उस पीएसयू में जाके कहीं जाकर वो चीज़ लागू हो पाती है। तो यानी कि ये, ये डीपी ने ये लेटर 1 जुलाई, अ, 2021 से ही निकाला था, लेकिन उसने लेटर जो निकाला था वो निकाला था 20 तारीख को, यानी 20 जुलाई को, तो तब निकाला था, लेकिन वो इफेक्टिव था 1 जुलाई 2021 तक, अ, से लेके। तो अब ये कोल इंडिया ने अब ये लेटर निकाला है यानी 16/8/2021 को, तो ये इफेक्टिव 1 जुलाई से ही है, यानी कि अब जितना टाइम गुजर गया है उसका डीए तो मिलेगा ही मिलेगा, और ये अब नेक्स्ट सैलरी से, यानी जो नेक्स्ट आने वाली सैलरी है उसमें ये इंक्रीज डीए मिल पाएगा। और उसके साथ साथ जितना टाइम जो गुजर गया है, यानी 1 जुलाई से जो टाइम गुजर गया है उसका डी-, अ, एरियर मिल जाएगा। तो जो ये लेटर निकाला है इसमें कहा गया है कि जो DEARNESS ALLOWANCE होता है वो पहले चेंज कब कब होता है। आ, आपको जैसे पता होगा हर 3 महीने बाद, अ, P-, अ, पीएसयूज के केस में डीए चेंज होता है। तो 1 जनवरी, 1 अप्रैल, 1 जुलाई और 1 अक्टूबर को हर साल ये किसके बेस पे चेंज होता है? ये चेंज होता है, अ, जो हमारा कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स रहता है, यानी कि जो महँगाई को एक तरह से दिखाता है कि महँगाई कितनी इंक्रीज हुई है। तो कोल इंडिया ने इस, अ, लेटर में कहा है कि जो इफेक्टिव डेट है जो DA INCREASE होने की, वो 1 जुलाई 2021 से लेके 30, अ, यहाँ पे 31 होना चाहिए, बाद में इसको रिवाइज किया गया था, 31 सितंबर 2021 है, यानी 1 जुलाई से लेके, अ, दो-, एक, 1 जुलाई 2021 से लेके, अ, 31 सितंबर 2021 तक ये इफेक्टिव रहेगा। उसके बाद फिर रिवाइज होगा एक, 1 अक्टूबर को। तो वहां पर जो एवरेज, अ, जो एसीपीआई यानी कं-, अ, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो रहा वो 341.76 पॉइंट्स रहा। तो इसके बाद जो इफेक्टिव रिवाइज डीए आया है वो तेईस परसेंट, अ, तेईस पॉइंट दो परसेंट आया है। हालांकि इसमें कुछ, अ, दिक्कतें हैं, लेकिन फिलहाल जो लेटर निकल गया अब तो यही लागू होगा, और जुलाई वाला वो जो, अ, टाइम पीरियड गुजर गया है उसके लिए एरियर मिल जाएगा। तो ये, अ, 23.2% रहेगा 1 जुलाई, अ, 2021 से लेके 31 सितंबर 2021 तक, और इसके बाद फिर 1 अक्टूबर को ये फिर से रिवाइज होगा। तो यही था इस लेटर में, यही चीज़ कही गई थी। इसके अलावा अगर आपको कुछ और जानना है तो आप कमेंट बॉक्स में जान सकते हैं। Thank you.